आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, our question is give example of sex linked inheritance in Drosophila. तो अगर हम बात करें सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस क्या होता है, उससे पहले आपको sex linked sex linked chrome genes के बारे में या क्रोमोसोम्स के बारे में पता होना चाहिए। जो आपके सेक्स क्रोमोसोम के ऊपर, जो आपके सेक्स क्रोमोसोम के ऊपर जो जीन आपके प्रेजेंट होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, सेक्स लिंक्ड जीन बोलते हैं। और हमें जैसे पता है जीन्स है वो आपके ट्रांसफर होते हैं नेक्स्ट जनरेशन से नेक्स्ट जनरेशन में या फिर पेरेंट टू ऑफस्प्रिंग के अंदर। तो इस तरह की चीज को हम क्या बोल देते हैं, इनहेरिटेंस बोलते हैं। तो जो जीन्स आपके सेक्स के क्रोमोसोम्स के ऊपर प्रेजेंट होते हैं और उनके अंदर हमें इनहेरिटेंस देखने को मिलता है तो वो होता है आपका सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस। अब अगर हम बात करें कि Drosophila के अंदर सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस हमें कहाँ देखने को मिलता है, तो ऐसे एग्जाम्पल हमारे पास हैं जैसे कि आपका eye colour, eye colour of Drosophila, ये जो आपका है ये आपका एक सेक्स लिंक्ड करेक्टर है। जैसे कि हम बात कर सकते हैं ये एक एक्स लिंक्ड करेक्टर होता है जो कि एक्स लिंक्ड जीन के ऊपर प्रेजेंट होता है और ये आपका एक सेक्स क्रोमोसोम होता है, एक्स क्रोमोसोम। सेकंड अगर हम बात करें तो ये तो आपका पहला एग्जाम्पल हो गया। दूसरा एग्जाम्पल हम बात करें तो जो आपकी येलो बॉडी होती है किसी भी फ्रूट फ्लाई की या Drosophila की, ये भी आपका एक रिसेसिव ट्रेट है जो कि हमें देखने को मिलता है आपका सेक्स क्रोमोसोम के ऊपर। तो इसी की वजह से ये दो जो दो एग्जाम्पल्स हैं ये आप कह सकते हो कि sex linked inheritance in Drosophila के एग्जाम्पल्स हैं। With this thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।